अगर आप भी टी बैग का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप के लिए है आज के इस वीडियो में हम आपको इस बिजनेस से जुड़ी सभी जानकारी देंगे जैसे कितनी लागत में बिजनेस शुरू किया चाह सकता है रॉम मटेरियल, मशीनरी और उसकी कीमत आदी इसके लावा आपको चाह पत्तीों की वराइटी के बारे में जानकारी होना भी बहुत ज़रूरी है तो सबसे पहले जानते हैं चाह पत्ती की वराइटी के बारे में Green Tea, Green Tea का सेवन काफी अधिक किया जाता है क्योंकि ये हेल्थ के लिए काफी अच्छी होती है और Green Tea की पत्ती केमेलिया सेनेसेस पौदे से प्राथ होती हैं. उलांग Tea, ये चाय चाइना सहीत कई देशों में काफी प्रसिद है लेकिन हमारे देश में इस प्रकार की चाय को अधिक व्यक्तियों द्वारा नहीं पिया जाता है लेकिन अगर आप अपना टी बैग का व्यपार अन्य देशों में करना चाहते हैं तो आप उलांग टी बैग बना कर इनका एक्सपोर्ट उन देशों में कर सकते हैं जहां पर इस प्रकार की चाय पत्ती की मांग काफी अधिक है ब्लैक टी ब्लैक टी का सेवन भारत में किया जाता है और ये चाय पत्ती बाजार में बिखने वाली अन्य प्रकार की चाय पत्तियों में स्वाद में काफ फिल्टर पेपर को खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है इन पेपर के दाम, इन पेपर की क्वालिची के आधार पर तैकिये जाते हैं कहा से खरीदे चाय पत्ती? आप अपने शहर या राज्य के किसी भी चाय पत्ती बेशने वाले वेपारी से थोक के दामों में इने खरीद सकते हैं या फिर ऑनलाइन के जर्य के बताएगे लिंक पर जाकर चाय पत्ती खरीद सकते हैं लिंक पर जाकर आपको कई ऐसे वेपारी मिल जाएंगे जो कि ऑनलाइन के जर्य चाय पत्ती को बेचने का कारे करते हैं ये लिंक आपको description box में दे दिया गया है. टी बैग बिजनस से जूड़ी मशीन चाइपत्ती को filter paper में टी बैग मेकिंग मशीन की मदद से pack किया जाता है और ये मशीन आप online खरीज सकते हैं. ये लिंक आपको description box में दे दिया गया है. चाइपत्ती के दाप चाइपत्ती के दाम उनकी quality पर निर्भर करते हैं. यानि अगर आप अच्छी quality की चाइपत्ती लेते हैं तो वो आपको 300 रुपए प्रती किलोग्राम की हिसाब से मिलेगी. वही अगर आप थोड़ी कम quality वाली चाइपत्ती लेते हैं Market Research टी बैग बनाने के आप बिजनस स्टार्ट करने से पहले आप इस बिजनस से जूड़ी Market की अच्छे से रिसर्च कर लें Market Research की मदद से आपको पता चल सकेगा कि आपके द्वारा बनाये जाने वाले टी बैग का कहां जाधा इस्तेमाल किया जाता है और किन जगाओं पर आप इन्हें बेश सकते हैं साथ ही आप टी बैग बनाकर बेशने वाली कंपनी से जूड़ी हुई रिसर्च भी कर लें ताकि आपको पता चल सके कि आप आपकी प्रतिसपरदा किन कंपनियों से है और इन कंपनियों द्वारा इस उत्पात के कितने मुल्य में बनाया जाता है और कितने मुल्य में बेचा जाता है